वक्फ बिल के विरोध में मुस्लिम नेता का भड़काऊ बयान। मोहम्मद अदीब ने भारत को गिनाया मुसलमानों का एहसान। जिन्ना के साथ जाते तो पाकिस्तान लखनऊ तक होता। मोहम्मद अदीब। मोहम्मद अदीब को BJP का मुंहतोड़ जवाब, पाकिस्तान चले जाएं। वक्फ संशोधन बिल को लेकर पूरे देश में जबरदस्त तरीके से बहस छिड़ी हुई है। विपक्ष के नेताओं से लेकर मुस्लिम धर्मगुरु वक्फ संशोधन बिल का विरोध करते हुए अपनी जुबान से लगातार जहर उगल रहे हैं। लेकिन अब पूर्व राज्यसभा सांसद मोहम्मद अदीब इससे चार कदम आगे बढ़ गए हैं और वक्फ बिल के विरोध में भड़काऊ बयान दे रहे हैं। वो भारत के मुसलमानों को भड़का रहे हैं, जिस पर अब जबरदस्त सियासी हंगामा देखने को मिल सकता है। मोहम्मद अदीब ने दरअसल हिंदुस्तान में रहकर ही पाकिस्तान की धमकी दे डाली है। मोहम्मद अदीब जब बोले तो उन्होंने मुसलमानों ने हुकूमत पर एहसान किया है, ये चीजें गिनाते हुए ये कहा कि अगर मुसलमान जिन्ना के साथ जाते तो पाकिस्तान लखनऊ तक होता। किस तरीके के भाषण जो है वो दरअसल मोहम्मद अदीब दे रहे हैं, जो कि पूर्व राज्यसभा सांसद रहे हैं, साथ ही वो शिवपाल यादव की पार्टी के नेता भी रहे हैं और संसद की कई समिति के सदस्य भी वो रह चुके हैं। तो एक जिम्मेदार नेता किस तरीके का गैर जिम्मेदाराना बयान दे रहा है, Modi सरकार के खिलाफ जहर उगल रहा है, मुसलमानों को सरकार के खिलाफ ना सिर्फ बल्कि देश के खिलाफ भड़का रहा है। ये साफ तौर पर अब मोहम्मद अदीब के इस बयान में देखने को मिल रहा है, जहां पर वो ये कह रहे हैं कि मुसलमानों ने हुकूमत पर एहसान किया भारत में रहकर, अगर हम जिन्ना के साथ चले जाते तो पाकिस्तान का जो बॉर्डर अब लाहौर तक है वो दरअसल लखनऊ तक होता। इस तरीके के बयान वो दे रहे हैं, यानी सीधे तौर पर मुस्लिम समाज को बदनसीब कौम कहते हुए वो मुसलमानों को भड़का रहे हैं। और ये सब कुछ जो बयान है उनका वो दरअसल सामने आया है वक्फ बिल के विरोध में। वक्फ संशोधन बिल को लेकर जिस तरीके से लगातार जेपीसी की बैठक भी हो रही है, जिस तरीके से लगातार जो मुस्लिम धर्मगुरु हैं वो दरअसल बैठक कर रहे हैं। और इसी कड़ी में मैं आपको जानकारी दे दूं कि दरअसल दिल्ली में वक्फ संशोधन बिल के विरोध में ये बैठक बुलाई गई थी, जहां पर पूर्व राज्यसभा सांसद मोहम्मद अदीब ने ये बयान दिया है, जहां पर उन्होंने मुसलमानों को खुलकर सरकार के खिलाफ भड़काया है। पहले ये काम ओवैसी कर रहे थे, बदरुद्दीन जैसे नेता कर रहे थे, लेकिन अब मोहम्मद अदीब का नाम भी इस लिस्ट में जुड़ चुका है, जो Modi सरकार में मुसलमानों पर लगातार हमले हो रहे हैं, ये बात कहकर वहां पर दरअसल मुस्लिम समाज के जो भी लोग मौजूद थे उन्हें भड़काने का काम कर रहे हैं। वक्फ पर बिल लाना अब तक का सबसे बड़ा हमला है मुस्लिम समाज पर, ये बात भी उन्होंने इसी मंच से कही। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान के मुसलमान आज खाली हाथ हैं, मुसलमानों को बदनसीब कौम भी उनकी तरफ से कहा गया और कहा गया कि मुस्लिम कौम जो है वो बटी हुई है, मुस्लिम कौम जागो, अपनी हैसियत को पहचानो, इस तरीके की बातें उनकी तरफ से कही गई है। और ये सब कुछ जो पूरा भाषण है ये भारत में रहकर वो दे रहे हैं, इस तरीके से वो भड़का रहे हैं, भारत को वो बांटने की कोशिश कर रहे हैं। और यही वजह है कि जनता का जो गुस्सा है वो लगातार अब मोहम्मद अदीब के खिलाफ फूट रहा है, क्योंकि वो बीएसपी के लीडर भी रह चुके हैं। तो ऐसे में एक जाने माने नेता हैं और किस तरीके का ये बयान दे रहे हैं, किस तरीके से वो दरअसल मुसलमानों को भड़का रहे हैं और किस तरीके से सरकार के खिलाफ ये जहर उगल रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि सरकार जो है इस वक्फ जो संशोधन बिल है ये लाकर वक्फ बोर्ड में पारदर्शिता लाना चाहती है, वक्फ बोर्ड में भ्रष्टाचार ना हो ये चाहती है सरकार, ये चाहती है कि वक्फ बोर्ड में महिलाओं का भी पार्टिसिपेट जो है उन्हें भी मिले। तो ये तमाम जो मंशा है इस बिल के पीछे वो Modi सरकार की है। लेकिन इसी से ये तमाम जो कहीं ना कहीं मौलाना है, ये तमाम जो मुस्लिम लीडर हैं, खासतौर पर विपक्ष के नेता हैं, जो अपनी राजनीतिक रोटियां इनके नाम पर सेकते हैं, वो दरअसल घबराए हुए हैं, वो तिलमिलाए हुए हैं। और यही वजह है कि इस तरीके से वो अब जिन्ना का जिक्र कर रहे हैं, वो एहसान गिरा रहे हैं भारत की सरकार पर कि हमने तो आप पर एहसान किया है कि हम यहां पर रुक गए, अगर हम जिन्ना के साथ चले जाते तो पाकिस्तान का बॉर्डर जो अभी लाहौर तक है वो लखनऊ तक होता। ये किस तरीके की धमकी जो है वो दरअसल ये नेता दे रहे हैं, इसको लेकर अब जबरदस्त कहीं ना कहीं सियासी बवाल जो है वो देश भर में देखने को मिल सकता है। हालांकि विपक्ष की चुप्पी कहीं ना कहीं हैरान करने वाली है कि किस तरीके से जो मोहम्मद अदीब हैं, जो कि पूर्व राज्यसभा सांसद रहे हैं, उनकी तरफ से न सिर्फ आ, मुस्लिम समाज से ये कहा गया कि जागो, अपने हक के लिए लड़ो और हमने आप पर एहसान किया, ना सिर्फ ये तमाम बातें इस मंच से कही गई बल्कि उन्होंने दलितों का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि दरअसल आज दलितों पर अगर अत्याचार होता है तो तमाम नेता वहां पर पहुंच जाते हैं, लेकिन हम पर अत्याचार होता है तो हमारे पास कोई नहीं आता है, हम ऐसी बदनसीब कौम है, ये उनकी तरफ से कहा गया। यानी यहां पर तो वो विपक्ष के उस पूरे प्रोपेगेंडे की पोल खोलकर रख रहे हैं जहां पर विपक्ष जो है वो दलितों का, चूंकि कई राज्यों में वोट बैंक उन्हें चाहिए, तो ऐसे में हमने बार बार देखा है कि किस तरीके से कभी ओबीसी की राजनीति होती है, कभी दलितों की राजनीति होती है, कभी अल्पसंख्यकों की राजनीति होती है। तो इसको लेकर भी अब विपक्ष चुप क्यों है? जब वो दलितों के खिलाफ बोल रहे हैं तो विपक्ष के नेता Rahul Gandhi आखिर आवाज क्यों नहीं उठा रहे हैं? इसको लेकर भी लोग तरह-तरह के सवाल जो हैं वो लगातार उठा रहे हैं। लेकिन मैं आपको जानकारी दे दूं कि वक्फ संशोधन बिल का विरोध लगातार जो है वो विपक्ष के नेता, फिर चाहे वो ओवैसी हो, फिर चाहे जैसा कि मैंने बात की बदरुद्दीन अजमल की, उनकी तरफ से जो बयान सामने आए हैं, जिस तरीके से वो ना सिर्फ सरकार पर हमला बोल रहे हैं बल्कि हालात ये हो गए हैं कि वक्फ बोर्ड के साथ मिलकर ये नेता जो हैं वो अब अलग-अलग जगहों पर, चाहे मंदिर की जमीन हो, चाहे किसानों की जमीन हो, चाहे गांव की जमीन हो, जहां पर भी विपक्ष की सरकार है वहां पर कुछ इस तरीके का नजारा देखने को मिल रहा है कि जमीनों पर वक्फ बोर्ड मनमाने ढंग से अपना दावा ठोक रहा है और वहां की राज्य सरकारें, उदाहरण के तौर पर बात करें कर्नाटक की, अगर बात करें केरल की, तमिलनाडु की, तो ये तस्वीर लगातार देखने को मिल रही है कि वहां की सरकारें वक्फ बोर्ड को पूरा समर्थन कर रही हैं इस तरीके से किसानों की भूमि पर कब्जा करने के लिए, मंदिर की भूमि पर दरअसल दावा करने के लिए। तो इस तरीके से लगातार तस्वीरें निकलकर सामने आ रही है। तो इससे ये साफ समझा जा सकता है कि सरकार की मंशा है वक्फ बोर्ड में पारदर्शिता लाना और जिस तरीके से कहीं ना कहीं वक्फ बोर्ड की जमीनों पर इन राजनीतिक दलों के नेताओं ने कब्जा किया है उससे कब्जा मुक्त कराना और कहीं ना कहीं वक्फ बोर्ड की जो जमीन है उसका उपयोग जो है वो सही ढंग से हो, ये चीजें कहीं ना कहीं इस बिल के जरिए सरकार लाना चाहती है। लेकिन विपक्ष के नेताओं के लिए ये किसी सदमे से कम नहीं है। कई बड़े भ्रष्टाचार हैं, खड़गे का भ्रष्टाचार हो, चाहे अन्य राजनीतिक दलों के नेता अमानतुल्लाह खान का हो, जो कि वक्फ बोर्ड के घोटाले में ही फंसे हुए हैं, जमीन घोटाले में। तो कहीं ना कहीं इस तरीके से ये बौखलाए हुए हैं। लेकिन फिलहाल ये बड़ी खबर है कि किस तरीके से भारत में रहकर ही एक के बाद एक इस तरीके के ये भड़काऊ बयान जो हैं वो दरअसल इस वक्फ संशोधन बिल के विरोध में इन नेताओं के, इन मौलानाओं के निकलकर सामने आ रहे हैं। इस तरीके से भारत के मुस्लिमों को भड़काया जा रहा है, इस तरीके का ये भड़काऊ बयान देकर। हालांकि इसका असर क्या होगा, किस तरीके से BJP इस पूरे मुद्दे को भुनाएगी, जैसा कि मैंने बताया कि प्रतिक्रियाएं लगातार आ रही हैं। BJP के प्रवक्ता हैं राकेश, उनकी तरफ से ये कहा गया है कि जिसे पाकिस्तान से प्रेम है वो पाकिस्तान चला जाए। किस तरीके से दरअसल लोग भी रिएक्ट कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ एक अदीब की नहीं बल्कि उन सभी घृणित मानसिकता है। हमने उन्हें पाकिस्तान दिया लेकिन वो हर दिन भारत को तोड़ना चाहते हैं और अधिक पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। तो इस तरीके की मानसिकता कहीं ना कहीं इसके पीछे है, ये साफ तौर पर लोग कह रहे हैं। और मैं आपको ये भी जानकारी दूं कि मोहम्मद अदीब ने ये जो बयान है ये दरअसल दिल्ली में जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस रखी गई थी इस वक्फ संशोधन बिल के विरोध में, वहां पर दिया गया है।
इस मंच पर All India Muslim Personal Law Board के अध्यक्ष खालिद सैफुल्ला भी मौजूद थे। इसके अलावा जनरल सेक्रेटरी फजलुर रहीम भी मौजूद थे। Congress नेता और राज्यसभा सांसद इमरान प्रतापगढ़ी, अमरेन महफूज, इन सब के जरिए बहुत विवादित बयान जो है इस मंच पर दिए गए हैं। लेकिन सबसे ज्यादा जो जिक्र हो रहा है वो है मोहम्मद अदीब, जो कि पूर्व राज्यसभा सांसद रहे हैं, उनके बयान का। लेकिन इस बयान को लेकर किस तरीके से हंगामा बरपेगा, किस तरीके से BJP इस मुद्दे को भुनाएगी, ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी। फिलहाल जो पूर्व सांसद हैं मोहम्मद अदीब, उन्होंने जिस तरीके से मुसलमानों को भड़काने वाला ये बयान दिया है वक्फ बोर्ड के आ, के बिल के विरोध में, इसको लेकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।